hello dosto, स्वागत है आप सभी का मैं techie manthan चैनल पर। दोस्तों आज फिर मैं आपके लिए न्यू इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों जब भी, भी आपको सोलिड स्टेट बाय करना चाहते हैं, चाहे मान लीजिए कोई सी कंपनी के बाय करते हैं या फिर वहाँ पे स्पेसिफिक कोई मॉडल नंबर के बाय करते हैं, तो दोस्तों आप वहाँ पे उसकी जो स्पेसिफिकेशन या डिटेल या फिर जो स्पेक शीट दी होती है, तो वहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पे दो तरह की उसकी जो स्पीड दी होती है। एक वहाँ पे दोस्तों देखने को मिलेगा कि वहाँ पे सीक्वेंशियल उसकी जो रीड राइट स्पीड दी होती है जो कि मेगाबाइट पर सेकंड में दी होती है, और एक वहाँ पे जो random read write speed दी होती है जो वहाँ पे IOPS में दी होती है, जिसका मतलब होता है इनपुट आउटपुट ऑपरेशन पर सेकंड। तो दोस्तों आज की video में आपको बताने वाला हूं कि यहाँ पे जो सोलिड स्टेट ड्राइव के अंदर जो दो तरह की स्पीड दी होती है इनका क्या मतलब होता है, और जब भी, भी आपको सोलिड स्टेट ड्राइव बाय करते हैं तो वहां पे आपको इन दोनों में से किसकी तरफ ज्यादा ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों ये सब चीज जानने के लिए आप मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हमारी एसएसडी के अंदर जो सीक्वेंशियल रीड और राइट स्पीड होती है या फिर जो रैंडम रीड और राइट स्पीड होती है, ये जानने के लिए सबसे पहले तो आपको दोस्तों ये जानना जरूरी है कि जो हमारे हार्ड डिस्क ड्राइव में डाटा कैसे स्टोर हो जाता है और रीड कैसे होता है। यहाँ पे दोस्तों आपने देखा होगा कोई सी कंपनी की अगर आप जो हार्ड डिस्क ड्राइव बाय करते हैं या फिर कोई सी भी स्पेसिफिक मॉडल नंबर होता है, अगर आप उसकी डिटेल या स्पेक शीट होती है उसमें देखेंगे तो वहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा वहाँ पे उसकी रीड और राइट स्पीड होती है सीक्वेंशियल में, और या फिर उसकी जो सीक्वेंशियल रीड राइट स्पीड नहीं देखने को मिलती तो वहाँ पे आपको थ्रू आउट स्पीड देखने को मिलती है कि वहाँ पे वो मैक्सिमम इतनी अटेंड करता है। पर वहां पे दोस्तों जितनी वहां पे दी होती है उससे हमें कम ही मिलती है। वहां पे दोस्तों क्या होता है कि उस स्पेसिफिक थोड़े टाइम के लिए वहां पे इतनी अटेंड कर पाती है, उसके बाद वो लोअर पे आती है। मतलब इस कैपेसिटी का हमारा जो डाटा स्टोरेज करते जाएंगे वहां पे इसकी स्पीड जो है उतनी कम होती चली जाएगी। अगर छोटी सी फाइल जो आप जो ट्रांसफर या कॉपी करना चाहते हो वो काफी स्पीड से होगी, पर दोस्तों अगर आप लार्ज फाइल यहाँ पे लेंगे तो वहां पे आपकी स्पीड इतनी ज्यादा नहीं होती, वहां पे आपको बहुत ही कम स्लो देखने को मिलती है। वहां पे दोस्तों स्लो इस करके देखने को मिलती है क्योंकि वहां पे अगर मान लीजिए कि आपके हार्ड डिस्क ड्राइव में जो कैश मेमोरी है वो वहां पे फुल हो चुकी है, या फिर वहां पे उसकी स्पीड इतनी अटेन नहीं कर पाता, क्योंकि वहां पे जो हमारी लार्ज फाइल होती है उसे जो कैश स्टोरेज भी काफी ज़्यादा चाहिए होती है और वहां पे हमारी जो हार्ड डिस्क ड्राइव में इतनी ज़्यादा स्पीड नहीं होती है। यहाँ पे दोस्तों स्पीड इसलिए अटेन नहीं कर पाता क्योंकि वहां पे इसमें मूवेबल पार्ट्स होते हैं। मतलब वहां पे क्या होता है कि हमारी एक मैग्नेट टेप होती है और वहां पे दोस्तों उसमें क्या होता है कि उसी के ऊपर एक जो रीड राइट हेडर लगा होता है, उसी की मदद से वहां पे जो हमारी मैग्नेटिक डिस्क में जो रीड हो पाता है डाटा और राइट हो पाता है। पर वहां पे दोस्तों हमारे क्या होता है कि सेक्टर्स होते हैं, सेक्टर्स में वहां पे क्या होता है कि वहां पे जो डाटा हमारा जो रीड राइट होता है। यहाँ पे दोस्तों जो हमारे हार्ड डिस्क ड्राइव में जो सीक्वेंशियल रीड राइट कैसे होगा, यहाँ पे दोस्तों जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि वहां पे मैग्नेट टेप होती है और उसमें जो सेक्टर होते हैं, सेक्टर में दोस्तों आप ये ले सकते हैं कि वहां पे फर्स्ट में यानी कि मान लीजिए ब्लॉक है, एरिया है, उसके अंदर डाटा रिटर्न हो रहा है, फिर टू के अंदर, फिर थ्री के अंदर, फोर के अंदर, मतलब सीरीज में यहाँ पे कोई डाटा रिटर्न हो रहा है, तो उसे हम बोलेंगे यहाँ पे सीक्वेंशियल, मतलब एक से बाद एक जो पास जो ब्लॉक है उसके अंदर वहां पे डाटा रिटर्न हो रहा है। यहाँ पे सीक्वेंशियल रीड भी हम उसे बोलेंगे कि यहाँ पे सीक्वेंस के अंदर मतलब एक से बाद एक वहां पे जो पास में ही हमारा जो डाटा कोई पड़ा हुआ है और वहां पे रीड हो रहा है। और यहाँ पे दोस्तों अगर हम हार्ड डिस्क ड्राइव में लें कि वहां पे जो हमारा रैंडम रीड और राइट क्या होता है, यहाँ पे दोस्तों क्या होता है कि जैसे मैंने आपको बता दिया सेक्टर है और सेक्टर में मान लीजिए वहां पे सीक्वेंस ना होके एक मान लीजिए ब्लॉक में मतलब यहाँ पे डाटा पड़ा हुआ और दूसरा कहीं और पड़ा हुआ डिस्क के अंदर, तो वहां पे उसे जो random read write बोलेंगे। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो सीक्वेंशियल और random read write कैसे हो सकता है, मतलब वो पूरा प्रॉपर तरीके से नहीं होता। अगर फर्स्ट में कोई डाटा पड़ा हुआ है तो मान लीजिए कि हमारा जो डाटा कोई और है, वो दूसरा जो ब्लॉक है वो कहीं और पड़ा हुआ है, तो इस तरह होता है। जैसे कि दोस्तों आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, तो यहाँ पे इसका मतलब ये है। अब दोस्तों यहाँ पे हम आते हैं बात हमारी जो एसएसडी के अंदर। एसएसडी के अंदर दोस्तों वहां पे क्या होता है कि वहां पे हमारा जो एक कंट्रोलर होता है उसमें कैश मेमोरी भी होती है, कई बार जो कैश लेस मेमोरी भी होती है। जैसे अगर आप देखो दोस्तों नहीं पता कि डी रैम और डी रैम लेस मेमोरी में क्या फर्क होता है या एसएसडी में क्या फर्क होता है, तो उसके ऊपर मैंने पहले डिटेल से वीडियो बनाई है, आप इस आई बटन पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं कि हमारी जितनी भी सोल्ड स्टेट ड्राइव होती है उसमें आपने देखा हो कि वहां पे उसकी जो सीक्वेंशियल रीड और राइट स्पीड क्या होती है। वहां पे दोस्तों जैसे हमारे जो जितनी भी सोल्ड स्टेट ड्राइव होती है उसके अंदर जो मेमोरी बैंक होते हैं, मेमोरी बैंक में वहां पे दोस्तों क्या होता है कि उनके अंदर ब्लॉक होते हैं और ब्लॉक के अंदर हमारा जो डाटा होता है। अब दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि सीक्वेंशियल रीड राइट हम उसे बोलते हैं कि जो मैंने सेम आपको बता दिया कि वहां पे सीक्वेंस में हमारा कोई डाटा पड़ा हुआ है, जैसे वन के बाद टू जो ब्लॉक है उसके अंदर हमारा जो डाटा पड़ा हुआ है, फिर थ्री ब्लॉक के अंदर डाटा पड़ा हुआ है, फिर फोर ब्लॉक के अंदर डाटा पड़ा हुआ है, तो वो एक सीक्वेंस में लगातार में, मतलब उसमें कोई भी गैप नहीं हो। उससे क्या होगा कि वहां पे उसकी जो रीड राइट स्पीड भी है काफी तेजी से होगी। मतलब यहाँ पे राइट भी सेम ऐसे ले सकते हैं कि एक सीक्वेंस में फर्स्ट ब्लॉक में वहां पे डाटा रिटर्न हुआ, फिर सेकंड ब्लॉक में, फिर थर्ड में, फिर फोर्थ में, तो इसे हम सीक्वेंशियल रीड राइट बोलते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आपने देखा होगा कि जितनी भी हमारी जो सोलिड स्टेट ड्राइव होती है उसकी sequential read write speed megabyte per second में काफी आती है। कहीं तो आप ऐसी हैं जिनमें आपको सात हजार मेगाबाइट पर सेकंड से ऊपर रीड स्पीड या राइट स्पीड भी देखने को मिलती है, पर उनका जो प्राइस काफी ज्यादा महंगा होता है। वहां पे दोस्तों आप देखेंगे M dot two solid state drive होती है उनमें आपको जो सीक्वेंशियल रीड राइट स्पीड काफी ज्यादा देखने मिलती है। और साटा वर्जन वाली जो सोलिड स्टेट ड्राइव होती है उसमें वहां पे आपको सिक्स गीगाबिट्स पर सेकंड से ऊपर जो रीड और राइट स्पीड देखने को नहीं मिलती है। ये सिर्फ आपको दोस्तों उसमें मिलती है जो पीसीआई एक्सप्रेस स्लॉट वाली जो हमारी जो होती है M dot two solid state drive होती है नॉन वोलेटाइल मेमोरी एक्सप्रेस, उसमें आपको काफी ज्यादा स्पीड देखने मिलती है सीक्वेंशियल रीड और राइट। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि यहाँ पे जो सोलिड स्टेट ड्राइव के अंदर जो रैंडम जो रीड और राइट क्या होता है। यहाँ पे दोस्तों क्या होता है कि जो रैंडम रीड और राइट होता है उसमें दोस्तों वहां पे क्या होता है कि ब्लॉक में हमारा जो डाटा होता है, जैसे मैं आपको बता चुका हूं कि सीक्वेंस का मतलब हुआ कि एक से बाद एक ब्लॉक में वहां पे डाटा रिटर्न हो रहा है। पर मान लीजिए हमारी छोटी फाइल है, बड़ी फाइल है और वहां पे हमारी जो पहली स्टोरेज काफी बड़ी है, तो वहां पे क्या होगा कि जिस जगह पे उसे ब्लॉक मिले, मतलब वहां पे खाली मिले और उसे राइट करना हुआ या रीड करना हुआ, वहां पे हमारा जो डाटा पड़ा हुआ, तो वहां पे क्या हुआ किसी और ब्लॉक से डाटा उठाएगा, कभी किसी और से, कभी किसी और से, कभी किसी और से। तो यहाँ पे दोस्तों उससे क्या होगा कि हमारी इतनी ज्यादा स्पीड नहीं होती वहां पे। उसमें दोस्तों क्या होता है कि वहां पे कंट्रोलर को टाइम लगता है कि वहां पे डाटा कहाँ पे पड़ा है, तो वहां से कलेक्ट करता है, फिर हमें भेजता है, तो उसमें काफी देर लग जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों जिसकी वजह से क्या होता है कि वहां पे उसकी आपको जितनी स्पीड देखने को नहीं मिलती है। अगर दोस्तों वहां पे आप जो रैंडम रीड राइट स्पीड देखेंगे तो वहां पे किसी भी कंपनी वहां पे जो उसकी मेगाबाइट पर सेकंड में नहीं देती, वो देती है वहां पे input output operation per second में। वो इसी करके देती है क्योंकि वहां पे जो ऑपरेशन होते हैं, क्योंकि वहां पे डाटा उठाएगा वो किसी और ब्लॉक से, फिर किसी और ब्लॉक से, मतलब हमारे जो लार्ज फाइल का डाटा पड़ा हुआ किसी किसी ब्लॉक में, तो उसे कलेक्ट करके वो आपको जो वहाँ पे कंबाइन करके देता है, तो वहाँ पे इसमें काफी टाइम लग जाता है। और वहाँ पे दोस्तों उसमें क्या होता है कि लेटेंसी भी उसकी जो थोड़ी ज्यादा होती है, मतलब सीक्वेंशियल रीड राइट के मुकाबले। इसी करके दोस्तों वहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ पे आपको जो स्पीड random read write की वहाँ पे आपको काफी कम देखने को मिलेगी, मतलब मेगाबाइट पर सेकंड में। तो उन्होंने क्या किया चलाकी से कि वहाँ पे input output operation per second दे दिया। तो क्योंकि वहाँ पे उसमें लार्ज नंबर्स ऑफ, मतलब आप देखेंगे लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, उससे ज्यादा भी आपको input output operation per second देखने को मिलेगा, मतलब कई लाख वहाँ पे input output operation per second देखने में, जिसमें आपको लगेगा कि वहाँ पे इसकी स्पीड ज्यादा काफी ज्यादा है। पर दोस्तों अगर वहाँ पे आप उसे कन्वर्ट करेंगे तो वो आपको काफी कम देखने को मिलेगी। यहाँ पे दोस्तों क्या हो सकता है, उसकी कैलकुलेशन होती है, या फिर आप दोस्तों सिंपली क्या कर सकते हैं कि अगर मान लीजिए आप बेंचमार्क करेंगे, क्योंकि मैंने जैसे पहले बता चुका हूँ कि जितनी भी हमारे सोलिड स्टेट ड्राइव या फिर मान लीजिए हार्ड डिस्क ड्राइव में जो स्पीड दी होती है वो उतनी ज़्यादा हमें नहीं मिलती जितनी वहाँ पे दी होती है, उससे कम मिलती है। लार्ज फाइल अगर जितनी ज़्यादा बढ़ती चल जाएगी तो वहाँ पे और आपको वहाँ पे स्पीड कम देखने को मिलेगी, और छोटी फाइल में वहाँ पे आपको काफी ज़्यादा स्पीड देखने मिलती है। वहाँ पे दोस्तों आपको स्पीड कितनी मिलेगी ये डिपेंड करता है आपके वहाँ पे सिस्टम पे भी डिपेंड करता है, क्योंकि वहाँ पे स्पेशल टेस्टिंग की होती है सोलिड स्टेट ड्राइव की, यहाँ पे जो स्पीड है इस सिस्टम से मिली है। यहाँ पे दोस्तों आप कैसे देख सकते हैं कि वहाँ पे क्रिस्टल डिस्क मार्क होता है। अगर दोस्तों वहाँ पे देखेंगे आप उसकी टेस्टिंग करके देखेंगे, मतलब यानी कि फोर के ब्लॉक राइटिंग करके देखेंगे, तो वहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पे sequential read write भी आपको दिखाता है, मतलब मेगाबाइट्स पर सेकंड में। और वहाँ पे अगर आप जो रैंडम जो रीड राइट देखेंगे, मतलब input output operation per second में देखेंगे तो वहाँ पे आपको स्पीड दिखा देगा। पर अगर आप मान लीजिए आप मेगाबाइट्स पर सेकंड में करना चाहते हैं तो वहाँ पे उसके ऊपर जो सेटिंग कर सकते हैं, वहाँ पे फिर वो स्पीड जो मेगाबाइट्स पर सेकंड में दिखाएगा। अगर दोस्तों हम इसकी कैलकुलेशन ले तो वहाँ पे आपको दोस्तों क्या देखने को मिलेगा कि जैसे मेगाबाइट्स पर सेकंड यहाँ पे जो इक्वल टू होता है वो होता है input output operation per second multiply by kilobytes per input output, मतलब यानी कि जो ऑपरेशन होते हैं। उसके बाद दोस्तों क्या होता है कि वहाँ पे डिवाइड बाय एक हजार चौबीस। यहाँ पे दोस्तों हम जितने भी लेंगे कि वो फोर के ब्लॉक होते हैं, यहाँ पे इसका मतलब है फोर के का मतलब चार हजार छियानवे बाइट्स का है। अगर दोस्तों एग्जांपल के तौर पर ले किसी की हमारे जो input output operation per second है बीस हजार के करीब है, तो वहां पे दोस्तों बीस हजार मतलब मल्टीप्लाई और हमारा जो ब्लॉक हुआ वो फोर के का है, फोर के साथ मल्टीप्लाई। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आएगा उसको यहाँ पे एक हजार चौबीस से आपको डिवाइड कर देना। उसमें आप दोस्तों देखेंगे कि वहां पे अठहत्तर पॉइंट एक सौ पच्चीस मेगाबाइट पर सेकंड के करीब आपको जो स्पीड देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह आपको देखने को मिलता है। या फिर दोस्तों सेम इस इक्वेशन से आप जो क्या कर सकते हैं कि यहाँ पे megabyte to input output operation per second की स्पीड निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों इस तरह आप जो कैलकुलेशन कर सकते हैं। पर यहाँ पे दोस्तों इतनी कैलकुलेशन की क्या जरूरत है, आप सीधा ही क्या कीजिए कि आपके जो सॉफ्टवेयर है उसमें चेक कर लीजिए आप वहाँ पे सेटिंग में, या फिर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि ऑनलाइन कैलकुलेटर होती है, वहाँ पे आप input output operation per second भरिए और कितने साइज का जो आपका ब्लॉक है जो नैन गेन में वो भरिए और आपको सिंपली वहां पर रिजल्ट मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं कि यहाँ पे इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है। मतलब यहाँ पे हमने तो जान लिया कि sequential read write क्या होती है, random read write क्या होता है, input output operation per second उसमें क्या होते हैं। पर अब दोस्तों हम बात करते हैं इन दोनों में फर्क क्या देखने मिलता है। यहाँ पे दोस्तों बता दूं कि सीक्वेंशियल जो रीड राइट स्पीड होती है उसमें जो वहाँ पे जैसे मैं आपको बता चुका हूँ काफी फास्ट होता है, मतलब उसमें जो चाहे हम रीड करेंगे चाहे डाटा राइट करेंगे काफी जल्दी होगा। अगर हम रैंडम जो रीड और जो राइट करते हैं, मतलब input output operation per second होते हैं, वहां पे आपको काफी स्लो देखने को मिलेगी, मतलब सीक्वेंशियल के मुकाबले, क्योंकि वहां पे जैसे मैंने आपको बता दिया ब्लॉक इधर उधर होंगे तो उसमें वहां पे डाटा कलेक्ट करने में मतलब कंट्रोलर को काफी देर लगती है, तो वहां पे मतलब लेटेंसी जिसे हम कहते हैं काफी जो टाइम लगता है, तो उसमें मतलब इतना भी टाइम नहीं लगता, पर वहां पे सीक्वेंशियल के मुकाबले हमें टाइम लगता है, तो वहां पे उसमें फिर स्पीड आपको स्लो देने मिलती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इनमें अलग अगला फर्क जो होता है वो होता है कि यहाँ पे जो सीक्वेंशियल जो रीड राइट होता है, इसमें आपको दोस्तों देखने मिलेगा कि यहाँ पे जितना भी हमारा जो डाटा जो रीड और राइट के लिए होता है वो जो एक सीक्वेंस में होता है, मतलब ऑर्डर में होता है। और यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे रैंडम जो रीड राइट होता है इसमें भी कोई ऑर्डर नहीं होता, मतलब हमारा किसी ब्लॉक में कोई डाटा पड़ा हुआ, किसी ब्लॉक में कोई डाटा पड़ा हुआ, इस तरह पड़ा होता है। और यहाँ पे ये ऑर्डर फॉलो नहीं करता, मतलब ये नहीं है कि वहां पे सीक्वेंस में ही आपका डाटा पड़ा होगा, तो वहां पे दोस्तों कहीं किसी किसी ब्लॉक में आपका डाटा पड़ा हो सकता है। तो यहाँ पे सब कुछ डिपेंड करता है कंट्रोलर के ऊपर कि उसने डाटा कहाँ पे भेजना है। उसके बाद दोस्तों जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे इसमें जो लेटेंसी होती है मतलब सीक्वेंशियल रीड राइट में आपको कम देखने को मिलेगी, मतलब यहाँ पे टाइम जो कम लेता है चाहे रीड करने के लिए और राइट करने के लिए। और यहाँ पे दोस्तों अगर आप इसकी लेटेंसी देखेंगे रैंडम रीड राइट में तो वहां पे आपको थोड़ी ज्यादा देखने को मिलेगी, जिससे वजह से वहां पे उसमें जो डाटा रीड और राइट होता है थोड़ा लेट होता है सीक्वेंशियल जो रीड राइट के मुकाबले। और दोस्तों अगर हम इसमें ओवरऑल कहें कि यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस किसमें ज़्यादा देखने को मिलती है, तो यहाँ पे आपको सीक्वेंशियल जो रीड राइट होता है उसमें आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा देखने को मिलती है। और यहाँ पे जो हमारा रैंडम जो रीड राइट होता है इसमें आपको जो परफॉर्मेंस थोड़ी कम देखने को मिलती है। पर यहाँ पे दोस्तों अगर हम ओवरऑल बात करें कि एसएसडी जब हम बाय करते हैं तो उसमें हम दोनों में से कौन सी चीज देखनी चाहिए, तो यहाँ पे दोस्तों जब भी, भी आपको एसएसडी बाय करते हैं तो उन दोनों में से आपको दोनों चीज पर काफी ध्यान देना चाहिए कि वहां पे इसकी सीक्वेंशियल रीड राइट स्पीड कितनी है, तो वहां पे उसके अगर सीक्वेंशियल रीड राइट जितनी ज्यादा होगी तो वहां पे वो जो उतनी परफॉर्मेंस आपको काफी अच्छी देगी। और यहाँ पे दोस्तों सेम केस रहा है कि जहां पे उसके random input output operation per second जितने ज्यादा होंगे तो वहां पे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, क्योंकि वहां पे उतनी तेज स्पीड से वहां पे वो जो आपका जो डाटा है रैंडमली कहीं इधर उधर जो ब्लॉक में डालना हो या रीड करना हुआ या फिर राइट करना हुआ तो काफी तेजी से होगा, और जितने input output operation per second आपके ज्यादा होंगे। तो ये दोनों ही चीजें आपको देखनी चाहिए। ये नहीं है कि आप सीक्वेंशियल या अकेला देखें, क्योंकि वहां पे आपको अगर लार्ज फाइल देखनी है बहुत ज्यादा कि आप लार्ज फाइल जो करते हैं और वहां पे उस सीक्वेंस में ही भेज रहा है तो वहां पे उसके लिए आप रीड राइट दे सकते हैं। अगर मान लीजिए कि आप वहां पे देख रहे हैं कि आपका छोटा छोटा डाटा है और आप स्मॉल साइज के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वो जो डाटा है फिर आपको जो input output operation per second ज़्यादा देखनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि वीडियो क्रिएटर नहीं होते कि मतलब वीडियो डाटा नहीं होता, उनकी सिर्फ फाइल होती है छोटी छोटी और उनको इधर उधर ही ब्लॉक में डालना होता है, वो सीक्वेंस में नहीं डलती, तो इसकी वजह से क्या होता है कि आपको फिर input output operation per second देखने चाहिए। पर अगर दोस्तों आप ओवरऑल परफॉर्मेंस देखिए तो आपको दोनों चीज़ों पर बराबर ध्यान देना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगले वीडियो में आपको फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए न्यू चीज़ सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।